sleep divorce क्या होता है? स्लीप में फारकत, तलाक, स्लीप में तलाक क्या होता है, इसके बारे में मैं आज बातचीत करने वाला हूँ। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, sex रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में पिछले 40 साल से अकोला में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। हस्बैंड वाइफ जो है, एक हमारे इसमें कल्चर में एक प्रथा है कि वो साथ में सोते हैं, एक ही कमरे में सोते हैं। मगर अभी आजकल एक ट्रेंड निकला हुआ है कि भाई sleep divorce लेना, मतलब अलग अलग सोना, अलग अलग कमरे में सोना। अर्थात ये तभी संभव है जब आपके पास में बहुत ज़्यादा कमरे हैं, तो कम जगह है तो साथ में ही सोना पड़ेगा। नींद की जरूरत क्यों है? नींद इसलिए जरूरत है कि हमको शारीरिक तथा मानसिक रीजनरेशन, नयापन नींद लाती है। जो काम का नहीं उसको बाजू में करो, उसको डम करो ब्रेन में, एक मेमोरी बैग में डाल दो थॉट्स, रीऑर्गेनाइज करो थॉट्स, रीअरेंज करो, शरीर का भी जो चाहिए नहीं वो निकाल दो बाहर, और सेल भी रीजनरेट होते रहते हैं। तो आप जब नींद से उठते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगता है, फ्रेश लगता है। यूजुअली व्यक्ति 6 से 8 घंटे सोता है अप्रोक्सीमेटली। लोग बोलते कितना सोना चाहिए, तो मैं बोलता हूँ 6 से 8 घंटे या अप्रोक्सीमेटली एक हफ्ते में 50 घंटे सोना चाहिए, 50 आवर्स। और जो लोग 50 घंटे सोते हैं तो स्टडीज ऐसी बताती है कि उनकी मेमोरी अच्छी रहती है, उनका अटेंशन, कंसंट्रेशन, काम का स्पीड, प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी रहती है। स्टडीज में ये पाया गया रिसर्च में कि 6 घंटे से कम नींद लेने वाले लोग या 8 घंटे से ज़्यादा नींद लेने वाले लोग, दोनों को भी प्रॉब्लम है। मतलब दोनों का भी अटेंशन, कंसंट्रेशन ठीक नहीं है, एकाग्रता नहीं रहती है, याददाश्त ठीक नहीं रहती है, चिड़चिड़ापन ज़्यादा आता है, फ्रेश नहीं लगता है, स्पीड काम में कम रहता है, ऐसा बहुत सारा दिखाई दिया है। तो 6 से 8, 6 से कम नहीं होना चाहिए, 8 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यदि sleep divorce लेना है आपको तो इसके लिए डॉक्टर की जरूरत नहीं है, डॉक्टर को पूछने की, मतलब डॉक्टर सलाह लेने की जरूरत नहीं है। sleep divorce इसलिए लेते हैं कि लोग उनकी क्वालिटी अच्छी होना चाहिए, नींद की क्वालिटी जो है वो किसी को लगता है कि मेरी अच्छी होनी चाहिए, इसलिए लोग sleep divorce लेते हैं, अलग अलग कमरे में सोते हैं। या कोई टेम्पररी सोते हैं, टेम्पररी कुछ दिन के लिए अलग सोएंगे, क्योंकि कुछ प्रोजेक्ट है उसमें रात को उठना पड़ता है, बैठना पड़ता है रात रात, तो इसलिए वो टेम्पररी। या टेम्पररी कुछ दिन के लिए ब्रेक लेना है ताकि बॉन्डिंग अच्छा हो जाए, इसलिए भी sleep divorce लेते हैं। एक स्टडी किया गया, उसमें से मालूम पड़ा कि हमारे देश में 11 के बाद सोने वाले 55% लोग हैं, रात को 11 के बाद, और 6 घंटे से कम नींद लेने वाले बहुत लोग हैं। तो फिर 6 घंटे से कम लेने वाले जब लोग हैं तो उनको प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम्स आते रहते हैं दिन में। इसलिए अप्रॉक्सीमेटली मैं 6 और 8 का एवरेज निकाल लिया, 7 घंटे का। अब ये sleep divorce लोग को क्यों लेते हैं, अलग अलग क्यों सोते हैं?
तो एक तो क्या होता है कि एक व्यक्ति समझो दोनों सोए हैं और एक व्यक्ति को ऐसे नींद में हलचल बहुत कर रहा है, इधर से करवटें बदल रहा है, उधर से करवटें नींद में, तो हो सकता है कि दूसरे को डिस्टर्ब हो जाएगा और दूसरे की नींद खराब हो जाती है। उसमें एक दूसरे के ऊपर हाथ चले जाएगा, पैर चले जाएगा, लात मारेगा तो उससे उसको जाग आ जाएंगी, तो इसलिए वो अलग अलग सोते हैं, नंबर एक। सो नींद में हलचल एक कारण रहता है। दूसरा कारण होता है कि एक व्यक्ति खर्राटे मार रहा है बहुत, और बहुत जोर जोर से खर्राटे मारता है तो दूसरे की नींद खराब हो जाती है। तीसरा कारण ये हो सकता है कि किसी को लाइट एकदम डिम होना, ब्लू होना वो अच्छा लगता है, किसको लगता है कि नहीं लाइट बिल्कुल ही नहीं होना, और किसको लगता है कि नहीं प्रखर लाइट होना। तो ऐसे अलग अलग अपनी चॉइस है, तो इसलिए भी लोग अलग अलग सोने के लिए पसंद करते हैं। दोनों में से कुछ लोग ऐसा हो सकता है कि एक को लेट जागने का है तो दूसरे को डिस्टर्ब हो जाएगा। अच्छा, वही कमरे में टीवी देख रहा है, मोबाइल देख रहा है, उसका लाइट आ रहा है। कभी कभी क्या होता है कि देखते देखते आपने समझो ईयरफोन भी डाले हुए, कभी कभी वो कनेक्शन निकल जाएगा और जोर से एकदम आवाज़ हो जाएगा, एक आधा गाना जोर से लग जाएगा, वो दूसरा डिस्टर्ब हो जाता है। या फ़ोन आता है तो उसमें दूसरा जो पार्टनर उसको डिस्टर्ब हो जाता है। तो मोबाइल पे बातें करना, मोबाइल चलाना, फेसबुक देखना, यूट्यूब के गाने सुनना या जो भी कुछ है, तो इससे दूसरा व्यक्ति डिस्टर्ब हो जाता है। तो ये जो है ये, और हो सकता है कि अलग अलग टाइमिंग है, किसको सुबह जल्दी उठना पड़ता है। कुछ लोग ऐसे कि सवेरे जल्दी उठ जाते हैं 5 बजे और उनको जाना पड़ता है एक्सरसाइज करने के लिए, फिर उठेंगे, फिर ब्रश करेंगे, फिर तैयार हो जाएंगे तो आवाज़ होगा, दूसरा जिसको नहीं उठना है वो डिस्टर्ब हो जाता। या किसको जल्दी सोना है किसको लेट सोना है तो उसमें भी दूसरा व्यक्ति डिस्टर्ब हो जाएगा। तो इसलिए sleep divorce ये एक अच्छी ट्रेंड है, अच्छी प्रथा है और डेफिनेटली इसका पालन कर सकते हैं। नींद यदि आपकी अच्छी होती है 6 से 8 घंटे तो शारीरिक और मानसिक दृष्टि से बहुत अच्छा होता है, अच्छा रहता है, मतलब तंदुरुस्त रहते हैं दोनों, मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ। जो लोग कम नींद लेते हैं, स्टडीज में पाया गया है कि उनको डायबिटीज मतलब शुगर की बीमारी, ब्लड प्रेशर मतलब हाइपरटेंशन, स्ट्रोक, ब्रेन स्ट्रोक मतलब ब्रेन का पैरालिसिस, हार्ट अटैक्स, ये चांसेस ज़्यादा होते हैं। और वैसे ही उनको एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, एसिडिटी, पचन नहीं होता बराबर, कम नींद लिया तो बहुत बहुत ज़्यादा एसिड, फिर गोलियां खाएंगे एसिडिटी की, तो यह सब होता है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है sleep divorce लेना, और sleep divorce बीच बीच में बिल्कुल लेना ही चाहिए, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। और इसमें नींद की क्वालिटी में फ़र्क पड़ता है और एक दूसरे को हम सपोर्ट करते हैं इसमें। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लोगों को शेयर करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thank you very much. वैसे ही मेरे काफ़ी वीडियो स्लीप हाइजीन के ऊपर भी है कि अच्छी नींद आने के लिए क्या करना चाहिए, तो उसकी लिंक नीचे दी हुई है, तो वो लिंक में आप क्लिक करके जो नींद अच्छी आने के लिए या नींद नहीं आती उसके कारण क्या है, नींद अच्छी होना चाहिए उसके लिए क्या है, तो वो वीडियो आप जरूर देख सकते हैं।